तो ये बच्चों, इस लेक्चर में हम आप लोगों को बताएंगे कि मनुष्य के जो आँख की समंजन क्षमता होती है वो कैसे उस की समंजन क्षमता कभी बढ़ती है तो कभी घटती है। ध्यान समझिएगा। यहाँ पे देखिए एक लड़का खड़ा है आप लोगों के सामने, ये मान के चलिए कि ऑब्जेक्ट है एक, और यहाँ पे अपना अपना एक उंगली ऐसे दिखा रहे हैं, ये एक दूसरा ऑब्जेक्ट है। अगर आप इस फिगर में देख रहे हैं तो ये जो वो लड़का का फिगर है वो एकदम क्लीन दिखाई दे रहा है और हमारा उंगली जो है वो थोड़ा सा धुंधला हुआ प्रतीत हो रहा है। उसी प्रकार हमारे आँखों में भी होता है। अगर अब आप अपने आँख से किसी एक वस्तु को केंद्रित करके देखते हैं तो एकदम साफ दिखता है, लेकिन उसका बगल वाला वस्तु, जैसे यहाँ पे मान लीजिए अगर हम इस लड़के को देख रहे हैं अपने आँखों से तो ये साफ दिख रहा है, ये उंगली हमारा थोड़ा सा धुंधला दिखाई दे रहा है। अब थोड़ा सा हम ये क्या करते हैं, अपना ध्यान केंद्रित करते हैं हम इस उंगली पे, तो आप होगा उंगली पे अगर आप ध्यान केंद्रित करते हैं तो ये उंगली क्लीन दिखाई देने लगेगा और वो थोड़ा सा धुंधला हो जाएगा। थोड़ा सा यहाँ पे फिगर में देखते हैं तो देखिए यहाँ पे वो लड़का जो है वो धुंधला प्रतीत हो रहा है और यहाँ पे उंगली हमारी एकदम क्लीन दिखाई दे रही है, क्योंकि अब हम इस उंगली को देख रहे हैं। इसी प्रकार हमारे आँख से भी होता है, अगर आँख से हम इस उंगली को देखते हैं तो इस प्रकार उंगली हमको एकदम क्लीन दिखाई देती, लड़का धुंधला दिखाई देता है। यानी हमारी लेंस जो आँखों में होती है वो अपनी क्षमता को अगर नज़दीक के वस्तुओं को देखना हो तो कम कर देती है और दूर की वस्तुओं को देखना हो तो अपनी क्षमता बढ़ा देती है, है ना। यानी इस पावर को बढ़ाने और घटाने की क्रिया को समंजन क्षमता कहते हैं। जैसे अब देखिए अभी लड़का जो है वो आपका क्लीन दिखेगा और उंगली हमारा जो है वो धुंधला प्रतीत हो जाएगा। देखिए यहाँ पे फिर लड़का का चेहरा साफ हो गया और ये उंगली जो है हमारा धुंधला दिखने लगा। बस इसी क्रिया को हम लोग समंजन क्षमता कहते हैं, पावर ऑफ एकोमोडेशन।